Hello friends, welcome to my YouTube channel. अब तक हम पढ़ चुके हैं Expectation value के बारे में और आज हम करने वाले हैं कुछ Numerical। तो Numerical स्टार्ट करने से पहले एक बार फॉर्मूले को क्विकली देख लेते हैं क्या था हमारे पास फॉर्मूला Expectation value का। तो हमारे पास भाई एक छोटा सा फॉर्मूला था कि जब भी हमें किसी भी ऑपरेटर का Expectation value निकालना है तो हम उसका इंटीग्रेशन कर देंगे माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट साइन स्टार और जिस भी ऑपरेटर को निकालना है उसका मान एंड साइन और इंटीग्रेट कर देंगे एक्स के रिस्पेक्ट में। अगर हमारा वेव फंक्शन वन डी है तो हम यहाँ पर एक्स यूज करेंगे, अगर थ्री डी है तो हम यहाँ पर वॉल्यूम लेंगे डीवी। तो ये होता है हमारा सॉल्यूशन नॉर्मलाइजेशन केस के लिए। अगर हमारा वेव फंक्शन नॉर्मलाइज नहीं है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन कंडीशन लगा देंगे माइनस इनफाइनाइट से infinite sine star sine dx. तो ये एक फॉर्मूला है, इसी फॉर्मूले से सारे क्वेश्चन सोल्व हो जाते हैं Expectation value के। और एक मैंने आपको ट्रिक बताई थी, जब भी हमारे पास कोई रियल फंक्शन दिया हो, मतलब जो हमारा साइन है वो रियल हो, तो रियल फंक्शन के लिए हमेशा Expectation value of momentum हमेशा जीरो आती है। आप बिना इंटीग्रेशन किए भी आंसर बता सकते हो कि जीरो होगा। तो स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन हमारा। तो ये हमारा क्वेश्चन है, इसमें हमें दे रखा है कि हमारे पास कोई एक वन डी बॉक्स है जिसकी लिमिट दे रखी है माइनस टू एल से टू एल और हमारे पास वेव फंक्शन दिया हुआ है साइन और cos pi x by four L और हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है नॉर्मलाइजेशन फैक्टर। कहने का मतलब ये है कि हमारा ये वेव फंक्शन नॉर्मलाइज नहीं है, तो हम नॉर्मलाइजेशन कंडीशन यूज करते हैं। वो होती है हमारे पास कि जब भी हमारे पास कोई वेव फंक्शन साइन दिया हो तो हम क्या करेंगे, माइनस इनफाइनाइट से infinite sine star sine d x use कर रहे हैं, because यहाँ पर सिर्फ एक्स का फंक्शन है और ये होती है वन, ये होती है हमारी नॉर्मलाइजेशन कंडीशन। और यहाँ पर लिमिट हमें दे रखी है माइनस टू एल से टू एल, तो हम यहाँ पर लिमिट पुट कर देंगे माइनस टू एल से टू एल, साइन स्टार का मान पुट करेंगे वो जगह sine naught cos pi x by four L. अब यहाँ पर साइन और साइन स्टार बिल्कुल सेम रहेंगे because यहाँ पर कोई भी आयोटा या इमेजिनरी टर्म नहीं है, सारी टर्म्स रियल हैं, तो साइन और sine star as it is रहेंगे। तो ये आ जाएगा हमारे पास sine naught cos pi x divide by four L और ये आ जाएगा हमारा डी एक्स। तो यहाँ से आ जाएगा हमारा ये साइन नोट स्क्वायर हो जाएगा, ये बाहर आ जाएगा और ये बच गया हमारे पास माइनस टू एल से two L cos square pi x divide by four L, ये आ जाएगा हमारा डी एक्स। अब भाई ये इंटीग्रेशन सोल्व करना बहुत आसान है, आप लोगों ने ये फॉर्मूला पढ़ा होगा one plus cos two theta बराबर टू कोस स्क्वायर थीटा। हम यहाँ पर ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे कोस स्क्वायर मतलब ये वाला पार्ट दिया हुआ है कोस स्क्वायर वाला पार्ट, और हम इसको इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपने ये भी पढ़ा होगा जब भी हमारे पास लिमिट होती है माइनस ए से ए और हमारे पास फंक्शन हो एफ एक्स डी एक्स, और ये जो हमारा एफ एक्स है ये इवन फंक्शन हो, इवन फंक्शन मतलब माइनस एक्स से रिप्लेस करने पर कोई फर्क ना पड़े, और यहाँ पर स्क्वायर दिया हुआ है तो स्क्वायर फंक्शन हमेशा इवन फंक्शन होता है, तो आप इंटीग्रेशन को चेंज कर सकते हैं। ये हो जाता है two zero to a f x d x. तो यहाँ से पहले ये लिमिट वाला फॉर्मूला यूज करते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा साइन नॉट स्क्वायर, ये आ जाएगा जीरो से टू एल, ये लिमिट वाला टू आ गया और ये बच गया cos square pi x divide by four L और ये आ जाएगा हमारा डी एक्स। अब हम ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं यहाँ पर पहले वाला, तो ये हो जाएगा हमारे पास साइन नॉट स्क्वायर जीरो से टू एल वन प्लस कोस। अब यहाँ पर क्या है टू थीटा, अगर यहाँ पर थीटा है तो टू थीटा होना चाहिए, यहाँ पर था pi x by four L तो वो हो जाएगा two pi x divide by four L, ये आ जाएगा डी एक्स। अब इस इंटीग्रेशन को सोल्व कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा साइन नॉट स्क्वायर, वन का इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स और कोस का इंटीग्रेशन हो जाएगा sine, sine two pi x divide by four L, और जब आप एक्स का इंटीग्रेशन करोगे तो वो आ जाएगा हमारे पास four L divide by two pi, और लिमिट पुट कर देंगे जीरो से टू एल। लिमिट पुट करने से भाई ये वाला पार्ट हमारा जीरो रहेगा और हमारे पास आ जाएगा साइन नॉट स्क्वायर और हमारे पास आ गया टू एल और हमारे पास राइट साइड में था एक, तो ये आ जाएगा एक। यहाँ से साइन नॉट की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास one by under root two L, तो ये हमारी आ गई नॉर्मलाइजेशन कॉन्स्टेंट की वैल्यू आ गई one by root two L. तो यही हमें निकालना था, हमें निकालना था फाइंड द नॉर्मलाइजेशन फैक्टर।
तो ये हमारा नॉर्मलाइजेशन फैक्टर है। तो अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन हमारे पास क्या है। सेकंड क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, हमें सेम वेव फंक्शन दिया हुआ है और हमें निकालना क्या है, हमें निकालनी है Expectation value ऑफ पी, मतलब मोमेंटम की Expectation value निकालनी है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो वेव फंक्शन है वो हमारा रियल है, मतलब जो हमारा साई ऑफ एक्स है वो एक रियल फंक्शन है। तो जब भी रियल फंक्शन हो तो मोमेंटम की Expectation value हमेशा जीरो आती है। तो आप बिना कैलकुलेशन किए भी इसका आंसर जीरो बता सकते हो, लेकिन हम क्वेश्चन को सोल्व करके देख लेते हैं अच्छे से कि हमारा आंसर जीरो आ रहा है या नहीं आ रहा। साई एक्स हमें दिया हुआ है, psi of x, psi naught, psi naught की वैल्यू हम लास्ट क्वेश्चन में निकाल चुके हैं, तो वो होती है हमारे पास अंडर रूट टू एल। ये आ गया हमारा cos pi x divide by four L, और हमारे पास फॉर्मूला होता है Expectation value का, expectation value of P minus infinite से इनफाइनाइट साइन स्टार, और जिसका भी निकालना है ऑपरेटर पी और साइन डी एक्स। ये हमारा फॉर्मूला होता है नॉर्मलाइजेशन केस के लिए। अब हमारा वेव फंक्शन नॉर्मलाइज्ड है बिकॉज हमने नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट निकाल लिया, तो हमें यहाँ पर डिनोमिनेटर में कुछ भी फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये हमारे पास आ जाएगा पी माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट की जगह आ जाएगा इस बार माइनस टू एल से टू एल, बिकॉज लिमिट हमें गिवन है। साइन स्टार हमारा एज इट इज आ जाएगा one by under root two L cos pi x divide by four L. P का मान होता है minus iota h cut del by del x, और यहाँ पर आ जाएगा हमारा one by root two L, ये हो जाएगा हमारा cos pi x four L, और हमारे पास दिया जाएगा d x as it is. यहाँ से आ जाएगा पी का Expectation value, ये हो जाएगा माइनस टू एल से टू एल, ये दोनों टर्म कांस्टेंट है one by root two L one by root two L, तो ये हो जाएगा हमारे पास वन बाई टू एल। ये एज इट इज पड़ा रहेगा कोस फोर एल, ये आ जाएगा हमारे पास माइनस आयोटा एच कट, ये भी कॉन्स्टेंट टर्म है। अब ये क्या है डेल बाई डेल एक्स, तो डेल बाई डेल एक्स का मतलब होता है डिफरेंशिएशन, तो यहाँ पर डिफरेंशिएशन हो जाएगा कोस का, तो वो आ जाएगा sine pi x by four L. कब कोस का डिफरेंशिएशन कर रहे हैं तो एक माइनस साइन भी आता है, तो ये आ जाएगा माइनस साइन, और ये हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर पाई बाई फोर एल, और ये हमारा d x as it is पड़ा रहेगा। तो ये हमारे पास नेक्स्ट स्टेप में आ जाएगा, ये पी हमारा एज इट इज, ये वन बाई टू एल बाहर रहेगा, माइनस आइटा का एच कट, और ये माइनस ये प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आइटा एच कट, और यहाँ पर हमारे पास पड़ा है पाई बाई फोर एल, और हमारे पास आ जाएगा माइनस टू एल से two L cos pi x by four L sine pi x by four L, और ये हमारा डी एक्स। अब इस इंटीग्रेशन को आप सोल्व करोगे तो इसका आंसर हमेशा जीरो आता है। तो ये आ गया हमारे पास Expectation value का मान आ गया हमारे पास जीरो। और यही हमने पहले बताया था कि जब भी हमारे पास रियल फंक्शन होता है हमारे पास Expectation value का मान हमेशा जीरो आता है। इंटीग्रेशन सोल्व करने के बाद भी इसका मान जीरो आता है। तो ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन। और देखते हैं थर्ड क्वेश्चन हमारा। थर्ड क्वेश्चन में हमें क्या है, सेम वेव फंक्शन दे रखा है साई ऑफ एक्स, और हमें निकालना है पी स्क्वायर का Expectation value निकालना है। तो पी स्क्वायर क्या होता है भाई, पी होता है हमारे पास minus iota h cut del by del x, तो पी स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास minus h cut square del square by del square. भाई बहुत से लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पर जब माइनस था तो स्क्वायर किया माइनस वापस कैसे आ गया, तो माइनस का जो स्क्वायर करेंगे वो तो प्लस आएगा, लेकिन आइटा स्क्वायर वो भी माइनस होता है ना, तो वो ये वाला माइनस है आइटा का स्क्वायर। तो फॉर्मुला यूज करते हैं हमारे पास यहाँ पर Expectation value का, वो होता है हमारे पास P square minus two L से टू एल, बिकॉज लिमिट हमें गिवन है, sine star minus h cut square del square by del x square और साइन। यही फॉर्मूला होता है ना हमारा, साइन और साइन स्टार के बीच में ऑपरेटर को डाल देते हैं, तो ये हमारे ऑपरेटर का मान आ गया पी स्क्वायर का। वेव फंक्शन हमारा नॉर्मलाइज्ड है, इसलिए यहाँ पर डिनोमिनेटर में कोई भी टर्म लेने की जरूरत नहीं है। तो ये आ जाएगा हमारे पास P square minus two L से टू एल, साइन स्टार की वैल्यू पुट करेंगे वो थी हमारे पास one by root two L cos pi x by four L minus h cut square del square by del x square और हमारे पास साइन की वैल्यू आ जाएगी one by root two L cos pi x divide by four L और ये आ जाएगा हमारे पास d x as it is. तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा पी स्क्वायर। अब ये one by root two L और ये वन बाई रूट टू एल ये हो जाएंगे मिलके वन बाई टू एल और ये माइनस एच कट स्क्वायर ऐसा ऐसा पड़ा है हमारे पास, ये आ जाएगा माइनस एच कट स्क्वायर और इंटीग्रेशन के अंदर रह जाएगा हमारे पास माइनस टू एल से two L cos pi x divide by four L. अब यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर कोस का डिफ्रेंशिएशन करना है दो बार। तो जब पहली बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वो आएगा साइन, दूसरी बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आएगा कोस। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा cos pi x divide by four L. जब पहली बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो एक कोस का जब डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो माइनस भी आता है, तो वो माइनस हमारा ये प्लस बना देगा। और जब हम एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे दो बार तो ये वाली टर्म हमारी आगे आ जाएगी दो बार, तो ये हो जाएगा पाई बाय फोर एल का स्क्वायर और ये हमारा d x as it is. तो ये आ जाएगा हमारे पास पी स्क्वायर, ये हमारा h cut square divide by two L हमारा एज इट इज रह जाएगा, हमारे पास पाई बाय फोर एल का स्क्वायर, ये आ जाएगा हमारा माइनस टू एल से two L cos square pi x divide by four L और ये आ जाएगा हमारा डी एक्स। अब यहाँ पर भी हम वही फॉर्मूला यूज कर सकते हैं हमारा, जब भी हमारी लिमिट माइनस ए से ए हो तो हम क्या कर सकते हैं, उसको एफ एक्स डी एक्स को लिख सकते हैं टू जीरो से A F x D x. ये तभी कर सकते हैं जब हमारा एफ एक्स इवन हो और यहाँ पर कोस हमारा इवन फंक्शन होता है और यहाँ पर उसका स्क्वायर भी दिया हुआ है, तो स्क्वायर हमेशा इवन फंक्शन होता है। तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास h cut square divide by two L pi by four L का स्क्वायर, ये हो जाएगा जीरो से two L two cos square pi x divide by four L और ये आ जाएगा हमारा डी एक्स। अब इस इंटीग्रेशन को आप सोल्व करोगे फाइनली तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी p square is equal to h cut square pi square सोलह एल स्क्वायर। तो हमें करना क्या था, हमें सिंपली Expectation value निकालनी थी किसकी, पी स्क्वायर की, और हमने पी स्क्वायर का मान पुट किया और बाद में सिंपल इंटीग्रेशन किया। तो भाई Expectation value का मान निकालने के लिए आपको इंटीग्रेशन आना जरूरी है और इंटीग्रेशन में कुछ ज्यादा खास नहीं है, यहाँ पर सिंपल सिंपल फॉर्मूले यूज हो रहे हैं इंटीग्रेशन के। अगर ये इंटीग्रेशन आपसे सोल्व ना हो तो आप बता सकते हैं, मैं दोबारा वीडियो बना लूंगा इंटीग्रेशन की। तो ये था हमारा थर्ड क्वेश्चन। अब देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन हमारा। फोर्थ क्वेश्चन में भी अभी हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है एक तो पी निकालना है, एक हमें पी स्क्वायर निकालना है। फंक्शन हमें दे रखा है तो पी का मान क्या होता है हमारे पास, पी के लिए हमारे पास ट्रिक है ऑलरेडी कि जब भी हमारे पास रियल फंक्शन हो तो पी का मान क्या होता है, जीरो। तो पी का मान हमारा जीरो आ जाएगा। यहाँ पर हमें इंटीग्रेशन सोल्व करने की जरूरत नहीं है। अदरवाइज आप फॉर्मूले से भी चेक करोगे माइनस इनफाइनाइट से infinite sine star p sine d x, इसको आप सोल्व करोगे तो उसका मान भी जीरो ही आएगा। बस लिमिट आपको पुट करनी होगी जीरो से एल, बिकॉज हमारा वेव फंक्शन जीरो से एल के बीच में ही है, तो ये लिमिट आ जाएगी जीरो से एल और आपका आंसर भी आ जाएगा जीरो इससे। नेक्स्ट पार्ट में हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है पी स्क्वायर। तो पी स्क्वायर का फॉर्मूला लगाते हैं। फॉर्मूला होता है हमारे पास पी स्क्वायर का एक्सपेक्टेशन मान इज इक्वल टू जीरो से एल, बिकॉज लिमिट हमें दी हुई है जीरो से L, sine star, sine star की वैल्यू करेंगे तो वो हो जाएगी हमारे पास root by two L sine pi x divide by L, और पी स्क्वायर का मान पुट करेंगे वो होता है हमारे पास minus h cut square by del square by del x square, ये आ जाएगा root two L sine pi x by L और इंटीग्रेशन हमारा आ जाएगा एक्स के रिस्पेक्ट में। Under root two by L और under root two by L ये हो जाएगा स्क्वायर, तो ये बन जाएगा टू एल, ये हमारा माइनस एच कट स्क्वायर बाहर आ जाएगा एज इट इज, तो ये बन जाएगा हमारे पास जीरो से L sine pi x by L. अब यहाँ पर जब आप डिफ्रेंशिएशन करोगे दो बार एक्स का तो वो क्या बन जाएगा, पहले साइन से कोस बनेगा फिर कोस से वापस साइन बन जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा sine pi x by L, और जब साइन से कोस बनेगा और कोस का बाद में जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो एक माइनस साइन भी आएगा, तो ये हमारा साइन यहाँ पर प्लस हो जाएगा। और जब यहाँ पर एक्स है, एक्स का भी तो डिफ्रेंशिएशन होगा, तो ये हमारा बन जाएगा पाई बाई एल का स्क्वायर। तो ये आ गया हमारे पास इंटीग्रेशन डी एक्स। ये आ जाएगा हमारे पास two L h cut square, ये हमारा pi square by L square बाहर आ जाएगा और इंटीग्रेशन बन जाएगा हमारा जीरो से L sine square pi x by L. अब आप लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा one minus cos two theta is equal to two sine square theta. तो साइन स्क्वायर थीटा वाली टर्म हमारे पास है, हम ये वाली टर्म में इसको लिख सकते हैं। तो ये हमारे पास बन जाएगा h cut square pi square by L cube. ये जो टू पड़ा था इसको हमने अंदर इंक्लूड कर लिया, तो ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा one minus cos two pi x divide by L, और हमारा इंटीग्रेशन किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में, तो और ये हो जाएगा हमारा जीरो से एल। यहाँ से हमारे पास आ जाएगा h cut square pi square divide by L cube. One का इंटीग्रेशन करेंगे तो वो बन जाएगा हमारे पास एक्स, और ये हमारे पास पड़ा है minus sine two pi x by L, और जब एक्स का करेंगे तो वो आएगा L by two pi. Limit है हमारे पास जीरो से एल, लिमिट पुट करते ही यहाँ पर बन जाएगा हमारा एल, और जब यहाँ पर लिमिट पुट करोगे तो वो आएगा जीरो। तो हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा यहाँ से h cut square by pi square divide by L square. तो हमारे पास फाइनल आंसर आ गया, पी स्क्वायर का एक्सपेक्टेशन मान आ गया h cut square pi square divide by L square. तो ये था हमारा आज का टॉपिक। हमने क्या किया, हमने कुछ क्वेश्चन सोल्व किए Expectation value के। ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे नेट एग्जाम के, और बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे, और कुछ क्वेश्चंस में तो आपको कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है अगर आपको कुछ ट्रिक्स पता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।